C-RDroid Rome for Redmi Note 5 Pro Hi friends, Sidhar Thier from technobuzz.net हमने काफी सारे रोम्स का रिव्यू किया है और काफी सारे ऐसे रोम्स भी थे जो Android Pie के ओपर बेस्ट थे और काफी सारे जो Android Oreo के ओपर बेस्ट थे तो आज एक और रोम है आपके सामने जो Android 8.1.0 Oreo पर बेस्ट है हम फर्स टाइम कर रहे हैं अपने चैनल के ओपर इसका नाम है C-RDroid यह काफी फेमेस रिव्यू है अपनी कस्टमाजेशन के लिए अपने फीचर्स के लिए जो मैं आपको दिखाऊंगा इसके अंदर क्या कहें यह वीडियो थोड़ा से लंबा हो सकता है क्योंकि इसमें काफी सारे इसे फीचर्स हैं जो आपके बहुत सारे रोम स्कूपर नहीं देखने को मिलेंगे और कैसे इंस्टॉल करना है वह भी आपको एंड में बताऊंगा तो चलिए देखते हैं जैसे कि देख पा रहे हैं हमारा पसी रेडमी नोट 5 प्रो का फोन है इसके अंदर आज हमने सी आट रोट का जो एंडुड 8.1.0 पर बेस्ट है उसको इंस्टॉल कर रहका है कुछ इसका लुक आप इस पर ही कर देख पाएंगे अब रहे हैं अब ऑपने कस्टम वेंज जो भी हापर सेट करना चाहें वो कर सकते हैं वो सारी चीज्य में बताओंगा वह आप कैसे करेंगे आपको ऐब कीजेसरी में चलते हैं में चलते हैं सिस्टम पर आपको सारी चीजिए नापको लीज आपको यहाप डीच और चक्तर सकते हैं यहां पडेट कुछेरénे 51 जीका इपको पडेटोगाई पॉन है कि अद यहांसे चेक कर सकते हैं यह इसके नतर आपको अप्डेट से अब चलते हैं और किया सेटक्टिमे में बॉलता है और लिखने को बिलता है और। चीजें होती है ड्यूल 4G और यानि वोल्ट जो इसमें ठीक तरी किसी काम कर रहा है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है जो में फीचर जो को करना चाहता हूं वह है इसके अपनी सेटिंग सेटिंग्स है उसमें दिखाता हूं आपको क्या है पर उससे पहले आपको सीक् आपको पहले फोन को रूट करना पड़ेगा फिर आपको कैमरा को इनेवल करेंगे तब आपको यूज करेंगे तब यूज कर पाएंगे सिक्योटी पैच जो है इसमें अब तक अब तक अप्ड़ अप्ड़ डेट है और इंक्रिप्शन जो है डिसेबल यह सारी चीजें आ आप यहां पर चेक करने चाहिए वेदर देहना चाहते हैं कि नहीं 4G आइकन क्यों भी अपना चाहिए इसली कर सकते हैं कस्टमाइज इन को निपल कर देंगे तो आपको पर एल्टी की जिएगा वॉल्ट का आइकन देहने को मिल जाएगा बैटरी स्टैल कैसा चाहिए आप इस तरह के साथ इनको चेंज करते हैं बैटरी बार लगा सकते हैं इस पर जो चीज आप करना चाहिए इसली करते हैं क्योंक सेटिंग्स पहलन के अंदर आपको काफी सारे ऑप्शन देहने को मिल जाते हैं जैसे यह कस्टम हेडर इमेज इसको आपको एडर पर पर तीन आप बैग़रॉंड बिल जाएगा आपको अगर आप जाते हैं कोई अपनी परसनल इमेज को यहांप सेट करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है है एडर प्रोवाइडर को जाकर कि कस्टम पर कर दिना है और सेलेक्ट इमेज पर जाके कोई भी में सेलेट ब करके आप उसको वह आपको ब्लूटूथ का स्टेटस चाहिए कि नहीं चाहिए जो कुछ भी आपको चाहिए वैदर सर्विच से रोज कॉलम्स जितनों एडिस्स करना चाहते हैं आप सारी की सारी चीज़ यहां से कर से उसी तरीका से लॉक्स्क्रीन के आपको जो कुछ जैसे वैदर वारा चाहि देखने को मिल रहे हैं और फिंगर्पिंट सेंसरेंश में ठीक तरी से काम करना है मैं आपको अनलोग करके दिखाता हूँ गया है अब वापी सम्सेटिंग्स पर चाहिए आपको दिखा देता हूं के अंदर और क्या-क्या मिलता है आपको लॉक्स्रीन की हम बात कर चुके ह है आप चलते है रीसंस दिखोंटा को भी आप दरिके से अट्रेट्स कर सकतित अपको भी अब लेगिकले बटन आपको कहाँ चाहिए सारे के सारे अब यहां पर देहने बंडिते हैं आपको थो app जाते हैं जैसे आप को लिए आपको करें अब के बार्य जाते हैं इसको यह सी अपने फून में यूज कर से तु यह जाते हैं तो यह अच्छा फीचर है पर को इस टेस्ट कर शाथ यहां से आट यहां से अगया सेल देटेटा झाल जाते हैं जो भी है आप इसली एंड्सकति बटन्स में आपको काफिस मूल जाता है से एडवांस रिसट्राइब आप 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 सी तो सतीजिए हैं आप बहुत अदर्फेस के दो हैं तो आप अधर करते हैं उस ट्रीख इस जैसे मैंने इस्टैमिट श्रेकलर रखा है यू तरिक है अब रिकूस कने जाते हैं तो तर्क रिकुस कर ली चेह विजा पूरी आप इंटरफेस में पीजह कर दें आपने नोटिफिकशन को मॉडिफाई कर सेते हैं फोन मुझे नोटिफिकशन आते हैं उन सब चीजों को साउंड को थोड़ा वट मॉडिफाई कर सेते हैं और मिशलीनिस में आपको और भी ऑक्षिन देखने को भी लेगे जैसे अनवांटेड एड्स होते हैं आपके फोन के वो आप आठा सकते हैं कुछी को ब्लॉकर करना चाहते हैं कुछ भी सब्सक्राइग्ट करना चाहिए उसे व क्यूंद ребर तक करे लुए निगक्रवकिस भी जो एप्लिकेशन रागी आरे फॉरी नहीं है रही इन ग्रम जी जो यह तो देक्ष है को जो पॉछ नहीं दिए पॉगल पर नग देखा जेज फे चैनल को आइप पर रहे हैं, ग्यों जो पॉज यह तो एक बीजिता है। यहां कि भी आप नहीं मिला था जा दो नहीं है तो दो आपको चाहिए अपको साथ यह इसाथ ओपने जीप वायल को डाउनोड करने हैं फिर उसके बाद हमको TWRP मोड पर जाना है उसके लिए आपको क्या करना है फोन को सुच आफ करते ही वॉल्यूम अप और पावर के बटन को थोड़ी दियुट करके रखेंगे आप जैसी फोन सुच आफ हो जाता है हम पावर के बटन को दोनों को एक साथ प्रेश करेंगे और आपको दोनों को एक करके इंस्टॉल करना है और उसके बाद आप इस रोन को इजली अपने फोन में यूज कर पाएंगे तो देखें टीडियूर्पी की स्कीन हमारे सामने आ चुकी है वाइप पर जाएंगे एडवांस वाइप पर जाएंगे डाल भी कैश कैश टाठा और आप गुझा अपने लिए पर जाएंगे तो आप जो है जिए जी अप्लिकेशन इस रोम के साथ तरीक इसे काम कर जाके और गूल के सारे प्लेटोर के फीचस जो है आप इसली इस रोम में यूज कर सके अगर आप उस वाइल को फ्लैश नहीं करेंगे तो आप जो है जो है गूगल के अप्लिकेशन आपके फोन में नहीं देख पाएंगे तो यह फाइल जो है बहुत जरूरी होती है किसी भी कस्टम रोम करत फ्लैश करने के लिए तो अब हमारा रोम जो है फ्लैश हो गया हम वापिस जाएंगे इंस्टॉल पे और जी एपस की फाइल को स्लेट कर कर देगा तो दिखें इंस्टॉलिं स्टार्ट हो गई है यह थोड़ा से टाइम लेगा हम वेट करते हैं थोड़ा तो यह दिखेंगे जी एपस फुली फ्लैश हो गया है अब वाइप कैस्ट चाल भी करेंगे एक बास वाइप टू वाइप एंड रीबूट सिस्टम दो न अपने फाइदा इस फोन के साथ अपने फोन में उठा सेते हैं तो यह दिखेंगे बूट स्कीन आ चुगी है नि रोम फ्लैश हो गया है तो अमीद करता हूं सारी चीजें आपको समय में आगे होंगे अब कोई डाउट लगता है तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं जाते ज